नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस नई वीडियो में हम आपको धान की कुछ ऐसी चुनिंदा वैरायटियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं जो लगभग 130 से लेकर 140 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको धान की तीन ऐसी वैरायटियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं जो कि धान की लेट वैरायटी कहलाती है, क्योंकि इनकी जो फसल अवधि है वह लगभग 130 से 140 दिन के आसपास पककर तैयार होती हैं, इसलिए हम इन्हें धान की लेट वैरायटियाँ कहते हैं। यह धान की तीन ऐसी वैरायटियाँ हैं जो भारत में सबसे ज़्यादा अधिक पैदावार निकाल कर देती हैं और साथ ही साथ अच्छी इनके जो चावल होते हैं और दाने होते हैं वह भी काफ़ी बढ़िया और अच्छे होते हैं, जिससे आपको खाने में भी, भी काफ़ी स्वाद आता है और मार्केट में इनको बेचकर आप अच्छा मुनाफा भी कमा सकते हैं। किसान भाइयों, इन वैरायटियों को किसान भाई जल्दी लगाना पसंद करते हैं क्योंकि इनकी जो फसल अवधि है वह काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके कारण वह जो धान के बाद अगली फसल लगाने वाले हैं, जो भी फसल लगाने वाले हैं, उसकी बुआई के लिए और लेट ना हो जाए। इसलिए अगर आप जितना जल्दी इन वैरायटियों की बुआई कर देते हैं उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदा होता है। आपके आगे के वीडियो में हम इन वैरायटियों के बारे में विस्तार रूप से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि आपको इनकी बेरन कब डालनी है, इसके अलावा आपको इस वैरायटी में कितनी पैदावार देखने को मिलती है, इसके अलावा आपको कितने दाने देखने को मिलते हैं, कल्लों की संख्या कितनी होती है, कितने दिनों के अंदर पककर तैयार होती है और इन वैरायटियों के नाम क्या-क्या हैं, तो सभी चीज़ों के बारे में आपको विस्तार रूप से जानकारी मिलने वाली है। इसके लिए आपको आज की हमारी वीडियो को पूरा देखना होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हमने आपको जानकारी देने के लिए धान की तीन ऐसी वैरायटियों का चुनाव किया है जो लगभग 130 से लेकर 140 दिन 45 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है और भारत की सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटियों में से एक मानी जाती हैं। दोस्तों, इन वैरायटी की जो बेरन है वह आप लगभग अगर जल्दी डालते हैं तो आपको फ़ायदा यह देखने को मिलता है कि आपकी जो फसल है वह समय रहते तैयार हो जाती है और जिससे आप अपनी जो नेक्स्ट फसल है जो भी आप लगाना चाहते हैं धान के बाद उसकी बुआई आप समय पर कर पाएँ, जिससे आप अपनी फसल में लेट ना हो। इसके लिए आपको इन वैरायटियों की बेरन को जल्दी डालना होगा। अगर हम बात करें कि आप इन वैरायटियों की बेरन कब से कब तक डाल सकते हैं, तो किसान भाइयों आप इन वैरायटियों की बेरन लगभग 20 अप्रैल से लेकर 25 मई के अंदर अंदर अगर आप डाल देंगे तो यह आपके लिए काफ़ी बढ़िया और अच्छा रहता है। दोस्तों, इन वैरायटियों की बेरन लगभग 25 से 30 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। उसके बाद आप इनकी रोपाई अपने खेतों में कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आज की हमारी जो धान की सबसे पहली वैरायटी है इसका क्या नाम है और यह किस कंपनी की है। किसान भाइयों, आज की हमारे जो धान की सबसे पहली वैरायटी है इसका नाम है मोती गोल्ड या नीजू वीडू कंपनी की है। काफ़ी बढ़िया और अच्छी धान की वैरायटी मानी जाती है। अगर हम बात करें इसकी फसल अवधि के बारे में तो किसान भाइयों धान की यह वैरायटी लगभग 135 से लेकर 140 दिन के अंदर पक कर तैयार हो जाती है।
कल्लों की संख्या के बारे में बात करें तो आपको 22 से 25 कल्ले तक देखने को मिल जाते हैं प्रति पौधा। किसान भाइयों, इससे कल्ले काफ़ी बढ़िया होते हैं, अच्छे होते हैं। बालियों की संख्या भी काफ़ी अधिक होती है, साथ ही साथ बालियों में दानों की संख्या भी काफ़ी अधिक होती है। बालियाँ ऐसी काफ़ी गझिन होती हैं, बालियों में दाने एकदम भरे हुए रहते हैं। दाने इसके किसान भाइयों मीडियम बोल्ड साइज़ के होते हैं, चमकदार होते हैं, खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं। अगर हम बात करें आप इस वैरायटी की बुआई किन किन राज्यों में कर सकते हैं तो आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, इन तमाम राज्यों में किसान भाइयों आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया और अच्छी यह वैरायटी मानी जाती है। किसान भाइयों, सिंचाई के बारे में बात करें तो इसमें आपको तीन से चार सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। इस वैरायटी में आपको सिंचाई की अधिक मात्रा में आवश्यकता पड़ सकती है क्योंकि यह वैरायटी पानी में ज़्यादा बढ़िया अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। अगर आपके पास सिंचाई का बढ़िया साधन नहीं है तो आप इस वैरायटी को ना लगाएं, क्योंकि इस वैरायटी में आपको ज़्यादा सिंचाई करने की आवश्यकता होती है। अगर आप कम पानी देंगे तो उतना बढ़िया आपको उत्पादन देखने को नहीं मिलेगा। उत्पादन के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, इसका जो उत्पादन है वह लगभग 30 से 32 कुंटल प्रति एकड़ का होता है। कभी-कभी यह और भी ज़्यादा उत्पादन निकाल कर देती है। दोस्तों, इस वैरायटी के अगर हम एक बाल में दानों के बारे में बात करें तो एक बालिया में आपको लगभग 280 से 320 दाने, 300 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। दाने इसके किसान भाइयों थोड़े से मीडियम साइज़ के होते हैं और बोल्ड होते हैं, बड़े-बड़े होते हैं, काफ़ी चमकदार होते हैं, खाने में काफ़ी बढ़िया रहता है और साथ ही साथ पैदावार भी कितनी बढ़िया होती है। इसके अलावा मार्केट में रेट भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा मिलता है। आप इस वैरायटी को सरकारी क्रय केंद्रों पर भी आसानी से बेच सकते हैं, वहाँ पर भी आसानी से वैरायटी यह बिक जाती है। दोस्तों, अगर आप इस वैरायटी को लगाना चाहते हैं तो निश्चित होकर लगाएं, काफ़ी बढ़िया और अच्छी वैरायटी है। अगर आप इसकी बेरन डालना चाहते हैं तो आपको बीज दर लेना है 6 किलोग्राम एक एकड़ के हिसाब से आप लेकर इसकी बेरन डाल सकते हैं। दोस्तों, यह काफ़ी बढ़िया और अच्छी वैरायटी है जो लगभग 130 से लेकर 140 दिन के अंदर पककर तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की दूसरी वैरायटी है इसका नाम है एम टी यू सत्तर उनतीस। इस वैरायटी को हम एक और नाम से भी जानते हैं, वो है नाटी मंसूरी। यह भी काफ़ी प्रसिद्ध वैरायटी है। किसान भाई इस वैरायटी को भी काफ़ी अधिक मात्रा में लगाना पसंद करते हैं। हमारे इलाके में, पूर्वांचल इलाके में इस वैरायटी को काफ़ी ज़्यादा अधिक मात्रा में लगाया जाता है क्योंकि इसकी जो सबसे बड़ी खास बात है वह यह है कि यह सबसे ज़्यादा अधिक पैदावार निकाल कर देती है। दोस्तों, यह वैरायटी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। इसके बीज का दाम भी काफ़ी कम होता है। लगभग इसका जो एक किलोग्राम बीज का दाम होता है वह सत्तर से अस्सी रुपये, पचासी रुपये तक देखने को मार्केट में मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया और अच्छी वैरायटी यह मानी जाती है। किसान भाई इसे अधिक मात्रा में लगाना पसंद करते हैं। इसकी फसल अवधि के बारे में बात करें तो लगभग यह 140 से लेकर 145।
दिन के अंदर पककर तैयार हो जाती है। दोस्तों, इस वैरायटी की बुआई आप लगभग तमाम राज्यों में कर सकते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, कर्नाटक, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु। इसके अलावा आप पंजाब, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन तमाम राज्यों में कर सकते हैं। लेकिन इस वैरायटी में आपको एक बात का सावधानी रखना पड़ेगा कि दोस्तों, अगर आपके पास सिंचाई का बढ़िया साधन उपलब्ध नहीं है तो आप इस वैरायटी की बुआई ना करें। इस वैरायटी को अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता पड़ती है, लगभग आपको चार से पाँच सिंचाई की आवश्यकता हो सकती है और इस वैरायटी में चार से पाँच सिंचाई लगती है, तभी आपको अच्छी पैदावार भी देखने को मिलती है। कम पानी में अच्छी पैदावार निकाल कर नहीं देती है। दोस्तों, ऐसी ज़मीन में आप इस वैरायटी को लगाएं जहां पर पानी रुकता हो, पानी आसानी से मतलब सूखता ना हो, उड़ ना जाता हो, नमी बरकरार रहेगी तो यह वैरायटी आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। दोस्तों, इसकी पैदावार के बारे में बात करें तो यह वैरायटी आपको 35 कुंटल प्रति एकड़ की पैदावार निकाल कर दे सकती है। काफ़ी बढ़िया और अच्छी वैरायटी है। कल्लों की संख्या भी इसमें आपको 20 से 22 कल्ले प्रति पौधे देखने को मिल जाते हैं। बालियाँ भी काफ़ी गजन होती हैं। प्रति बाली आपको ढाई सौ से लेकर लगभग 280-300 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। किसान भाइयों, दाने इसके मीडियम साइज़ के होते हैं और हल्के से मोटे होते हैं। खाने में भी यह वैरायटी काफ़ी बढ़िया होती है। मार्केट में इसका रेट भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा मिल जाता है और सबसे बड़ी खास बात है कि यह पैदावार भी काफ़ी बढ़िया और अच्छी देती है। रोग प्रतिरोधक भी है। इसमें बीमारियों के लगने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर होती है। इसके अंदर बीमारियों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता और प्रतिरोध क्षमता देखने को पाई जाती है। बीज दर के बारे में बात करें तो 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको बीज लेकर इसकी बिरन को डालना होगा। इसकी बिरन लगभग किसान भाइयों आप 25 अप्रैल से लेकर 20 मई तक डाल सकते हैं। अगर और इसकी बीस बीच में अगर आप इसकी बिरन डाल देते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया और अच्छा रहता है, क्योंकि यह वैरायटी लगभग 140 से 145 दिन के आसपास पककर तैयार होती है। तो जितना जल्दी आप बिरन डालेंगे उतना जल्दी आपकी फसल उधर तैयार होगी, जिससे आप नेक्स्ट फसल जो भी धान के बाद लेना चाहते हैं उसको आप समय पर ले पाएंगे, समय पर उसकी बुआई कर पाएंगे। दोस्तों, अगर हम बात करें इस वैरायटी में और भी चीज़ों के बारे में तो इस वैरायटी का जो दाना है वह देखने में काफ़ी चमकदार होता है और मार्केट में जब आप इसे बेचने जाते हैं तो आपको अच्छा रेट भी देखने को मिलता है और सरकारी क्रय केंद्र पर भी ये वैरायटी आसानी से बिक जाती है। किसान भाइयों, आज की हमारे जो धान की तीसरी वैरायटी है इसका नाम है सांभा मंसूरी। दोस्तों, इस वैरायटी का एक और नाम है बी पी टी बावन जीरो चार। ये भी काफ़ी प्रसिद्ध वैरायटी है, काफ़ी ज़्यादा अधिक मात्रा में किसान भाई लगाना पसंद करते हैं। हमारे एरिया में 10 में से एक कम से कम 5 किसान भाई तो इसी वैरायटी को ही लगाते हैं, क्योंकि पैदावार काफ़ी बढ़िया देती है और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होती है। दोस्तों, इसका जो धान होता है वह थोड़ा सा पतला होता है नाटी मंसूरी की तुलना में और चावल भी काफ़ी पतला होता है नाटी मंसूरी की तुलना में और लंबा होता है। दोस्तों, इसका जो धान होता है और चावल होता है दोनों लंबा होता है और देखने में चमकदार होता है और नाटी मंसूरी की तुलना में महीन होता है, इसलिए सांभा मंसूरी को भी किसान भाई अधिक मात्रा में लगाना पसंद करते हैं। लेकिन इसकी जो पैदावार होती है वह नाटी मंसूरी की तुलना में आपको 2 से 3 कुंटल 5 कुंटल प्रति एकड़ के पीछे कम देखने को मिल सकती है।
दोस्तों, इसीलिए जो किसान भाई बेचने के लिए लगाते हैं वह नाटी मंसूरी लगाते हैं और जो खाने के लिए लगाते हैं वह सावा मंसूरी लगाना पसंद करते हैं, क्योंकि सावा मंसूरी जो होता है वो थोड़ा सा पतला होता है और खाने में और स्वादिष्ट होता है। इसलिए जो किसान भाई खाने के लिए लगाना चाहते हैं वह सावा मंसूरी की तरफ जा सकते हैं। दोस्तों, इसकी हम बात करें अगर फसल अवधि के बारे में तो यह भी लगभग 140 से 150 दिन, पचास, 140 से 150 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है। और इस वैरायटी की बुआई भी आप तमाम राज्यों में कर सकते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, कर्नाटका, इन तमाम राज्यों में आप आंध्र प्रदेश में भी इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। अच्छी पैदावार निकाल कर देती है। पैदावार इसकी लगभग आपको 28 से 30 कुंटल प्रति एकड़ देखने को मिल जाती है। एक बाल में दानों के बारे में बात करें तो लगभग 250 से लेकर 280 दाने, 270 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। बाल भी इसकी काफ़ी बढ़िया होती है। एक बाली में बालियाँ इसकी झुकी हुई रहती है। कल्लों की संख्या भी काफ़ी अधिक होती है, 18 से 20-22 कल्ले प्रति पौधे तक देखने को मिल जाते हैं। और रोग और बीमारियां भी इस वैरायटी में नहीं लगती है। काफ़ी ज़्यादा सहनशीलता और प्रतिरोध क्षमता पाई जाती है। अगर आप इस वैरायटी को भी लगाना चाहते हैं तो आप इस वैरायटी की भी बुआई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप किसी अन्य धान की वैरायटी के बारे में जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके अवश्य पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।